चंपाजी नमस्कार सो से अधिक प्रसिक्षण प्राप्त की जो अलग-अलग विश्यों पर है उसी में एक क्रेशी सखी का प्रसिक्षण मैंने प्राप्त की सर मैं उत्तर प्रदेश, हरियाडा, पंजाब, मद्ध प्रदेश में साड़े-पांच हजार महिला किसानों को जैविक खेती पर मैं प्रसिक्षण दी हूँ सो साहता समू से मैंने 75,000 की लोन ली मुख मंतरी सोरोजगार योजना से मैं एक लाग की लोन ली एक लाग 75,000 की क्रेशी किसान सेवा किन जिसमें की सर जैविक खाद, जैविक कीतना सक, निमास्त, बबमास्त, अगनियास्त ये सब जैविक हैं सर जो हमारे घर में गाय के खाय हुए सेस बचे होते हैं उससे हम बनाते हैं सर पहले मैं और मेरी माँ इतना हम नहीं कमा पाते थे साल में चालिस पचास हजार कमाना हमारे लिए मुस्किल होता था उससे हमारी घर की खर्च नहीं चल पाती थी आज दोस्र धाई लाग कि तीन लाग लगवग मैं एक साल में कमा लेती हूं और मेरी घर की खर्चा भी बहुत अच्छी चलने लगी है सर आपका जो सपना है आप निर्वर भारत बनाने का हम समु के सभी दीदी आपके सपने को आप निर्वर भारत बनाने के लिए साकार करेंगी चंपा जी बहुत बढ़िया ढंग से आपने सारा ग्योरा दिया और आपने जीवन में कुछ करके दिखाया है जैज़ी आपने बताया कि आपने कृष्टी सिबंदी ट्रेनिंग ली है, इस ट्रेनिंग से आपको क्या फायदा हुआ उस ट्रेनिंग को लेकर जैसे आपने बताया चार-पाँच राज्यों में जाकर के आपने लोगों को प्रिरीत किया, उसका परणाम क्या मिला है? सर मेरो को इस ट्रेनिंग से ये फायदा हुआ कि मैं बेरोजगार थी एक तो मुझे रोजगार प्राप्त हुआ मेरे घर के स्थिती अच्छी नहीं थी मेरी स्थिती सुधर गई मुझे एक आय की साधन मेरी बन गई और जो तीन चार राजियों में मैंने जो प्रसिछड दी उससे कम लागत में ज्यादा उपज होने लगी और पिर जो सक हम बजार से खाथ खरीद के लाते थे कीटना सा खरीद के रासानी के लाते थे तो वो हमारे खेतों में उर्वर का सक्ति कम करती थी वो हमारे जीवन को भी सरीर को भी नुकसान पहुचाता था आज खेत में एक उर्वर का सक्ति बढ़ गई है अच्छा आपने मैं जो बताया गया कि NPM, Non Pesticide Management से एक ऐसे विशे की दुकान खोली तो गाउं में इस प्रकार की दुकान करना ये भी बहुत बड़ी बात है इसका विचार कैसे है आपको? सर मेरी दुकान भजार में है वो भजार में जो हर सब्ता है और हर दिन लगी रहती है वहाँ आसपास के किसान लोगों को आने जाने वालों को मेरी दुकान में दिखती है और हर समूह में हर गाव में सब को पता है कि चंपने जैवी खेती क्रेशी के दुकान भी खोली है किसान सेवा केंद्र आप परिवार में आधिरुप में आप समाज में पहले की तुलना में जैसा आप में कहा है पहले पचास जार उपना बड़ा मुश्किल से मिलता था आप 3-4 लाग भी खमा रही हो और राज्यो में क्या और महिला या और किसान आपके पास खुद आ करके शिखना चाहते हो समझना चाहते हो और वो अपने खेतों में इसको लागू करते हो ऐसी चीज़े हो करके आपके प्रतिक संबान का भाव भी बना होगा आपको खुद को तो भी बहुत बड़ा गर्व होता होगा, क्या अनुभवा आता है। तो मुझे बहुत खुशी महसूस होती है, कि मुझे दूसरे राज से लेके अपने प्रदेश के भी दीदी सभी फोन लगा के फूचते हैं, तो बहुत ही खुशी महसूस हो रही है। शसक्तिकन कर रही है, मेरा मानना है कि जब नारी शसक्त होती है, परिवारी नहीं, पूरा समाज और देश शसक्त होता है। आप इसका एक जूता जाकता उदान है, बहुत बड़ा उदान है। और चंपा जी मैं एक सुझाव दूँगा आपको। इसली बार मैंने मन की बात में एक छोटा सा विशय रखा था। उडिशा के जंगलों में रहने वाले एक पहले मद्दूरी करने वाले भाई, उन्होंने क्या किया। जो गाउं में खाने वाली चीजे हैं, उन्होंने ऑनलाइन उसकी रेसिपी वगरे उसके समन में सारी चीजे लगना शुरू किया। और दीरे दीरे वह बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बन गए है। क्या आप कुछ ओनलाइन ये जैविक खेती का अभियान चला सकती हैं अपनी मंदली के द्वारा, ताकि लोग ओनलाइन आये, सीखे, समझे और आप भी उनसे समभात करती रहें। तो टेकनोलोजी का उप्योग करने का एक अगला चरण आप कर सकती हैं। जी सर, बिल्कुल। चलिए मेरी आपको बहुत उपकामना हैं, और मैं मद्धप्रदे सरकार को भी कहूंगा, कि वो आपको ये ओनलाइन करने में मदद करें। सर, ये ब्रम्हास की इतना सक है, जो मेरे दवारा बनाई गई है। सर, ये जैवी खाद है, जो अपने दुकान में बेचती हूं सर। सर, मेरे प्रदेश के, मद्धप्रदेश के सभी बहनों के और से आपको साधर प्रणाम। बहुत-बहुत धन्यवाद, आपको बहुत सुब काम ना है। मिल्क प्रदूसर कंपनी वर्स 2019 में गठित किया गया था। उसके बोड की सदस्यों में से इक, स्रीमती उमाखानती पाल से मैं अपने नभववन को बांको कान रोदR करता हूं। उमाखानती जी नमस्ते है। माननी प्रदान मंत्री जी, आपको मेरा नमस्कार, मेरी समू की दीदियों को भी प्रणाम, मेरा नाम उमा कान्ति पाल, मैं ग्राम बाकी, ब्लाक सुमेरपूर और जनपद हमीरपूर की हूँ, मैं बल्ली मिल्क प्रडूसर कमपनी में डारेक्टर पत पर हूँ, मेरे साथ 6 ब मैंने जुड़ी हैं, जिसमें से कमपनी हमारी 601 गाह में पांच जनपदों में कार्य कर रही है, और मेरे सतर हजाल लीटर प्रदिन दूद हमारा एकत्री तोकर जाता है, जिसमें से 110 करोण का कारोवार, और 100 करोण का भुक्तान मैलाओं को हुआ, और 3 करोण का लाभ हुआ ओमा कांती जी, सबसे पहले तो मैं आपको प्रणाम करता हूँ, क्योंकि जो आप बता रही हैं, इतना बड़ा प्रभावी बात बता रही हैं, और आपने एक मिल्क प्रोडूशर कमपनी बनाई है, और 25,000 बेहनों को आप जोड रही है, मैं ज़रा जानना चाहूंगा इस क कांब में आपको सरकार की कितनी मदद मिली हैं? वहाँ पर हम लोगों को समझाये, हम लोग उसी में बोले कमपनी में आप जुड़िये, तो हम लोग खुशी के साथ, अपनी नारी शक्ति के साथ इसमें जुड़े, और हिम्मत बढ़ाई, बैनों के भी हिम्मत बढ़ाई, आपकी कमपनी हजारों महिला दुग दूद अच्छा आप अपनी कमपनी में, अपने स्वयम सहायता समू की बेहनों को, कि ययुजा मैं जञ उसंना médias लिए जो इस के एसना फेट होती है उसमें सारा कोड और सही तरीके से चलाती हैं अच्छा आप बेहनों ने कभी किसी बड़ी डेरी देखने के लिए जाने कारकम बनाये क्या कभी जाकर के देखा कैसे चल रहा है ऐसा कभी आपके समू की बेहनों को विचारा एक चलो पर पाथ दिन के लिए टूर पर चले जाते हैं और कोई बड दो जिलों में अभी और काम करना है महोवा और ललितकुर में एक हजार बैनों को भी जोड़ना है नहीं वो तो आप करेंगे अपना विस्तार करेंगे लेकिन आज देश में जैसे अमूल बहुत बड़ा नाम है तो कभी मन करता है कि वहाँ जाए यहां देवी कैसी है वहां देखें ऐसे कभी सोचा है क्या जी सर देखिए अगर आप सब बेहने तै करती हैं तो मैं गुजरात में जो डेवी का काम होता है आपको वहां देखने के लिए जाना वहां पर क्या क्या वरता है इसकी मैं विवस्ता कर सकता हूँ तो मैं अपने सर्कार के अधिकारियों को बताऊंगा कि आपकी 15-20 बेहनों की टोली एक बार जाकर के देख के आएं आप इतना अच्छा काम कर रही हैं तो मुझे पक्का विश्वा से बहुत बढ़िया कर सकती है एक और काम आप कर सकती है क्या जो पशु चिकित्सक होते हैं वेटानरी डॉक्टर होते हैं सरकार का डिपार्टमेंट होता है क्योंकि पशु पालन ये सबसे बड़ी चीज होती है डेरी में और हमारे देश में पशु पालन मुख्यत वेरुप से महिलाओं के द्वाराई होता है तो आपकी बेहनों का पशु चिकित्सक डॉक्टरों को बुला करके बे बेहनों को दो गंटे तीन कंडे पढ़ाएं कि अपने पशु का समालना कैसे पशु की कौन सी बिमारी आती है तो कैसे करना वैसे कारकम बना सकती है क्या जी सर हम लोगों के इदर है पारकरम ये पशु चिकित्सक है वहां पे हम लोगों के जानवरों का अगर कोई ठनैला रोग है ये सारी सुब भी चल रही है। नहीं, मैं उमा कानती जी दूसरा कह रहा हूंगे, ये पशुची किछ सग है, पशु की कहर करते होंगे, मैं कहता हूँ, जो आपकी सारी सक्षी बेहने हैं सब, उनकी ट्रेनिंग, कि पशु को कैसे समालना, पशु को क्या खेलाना, पशु को कप पानी पिला कितना पैंवान्य सब सिखने जंड होता है किया एसा कोहीं सिखने वाले कार्कम होते हैं क्या आप जा ह reviewers referring हो रहा है आपी सब मेरवानी है सराजी आप ने बहुत्व कुछ किया हमाइच सानरी हिंम्मित बढ़ाए हूं को हमारी करता है जी अपने खादी मिशन के द्वारा बॉक्स दिये जाते हैं शहद के लिए मदुमक की पालन के लिए यह आपकी जो बहने हैं उनको अगर आप इस काम से भी जोड़ दें तो दूद के साथ साथ वो शहद का उत्पादन भी कर सकते हैं और आपकी मनली हैं वो शहद कर जाएगी तो इसके साथ जैसे दूद का कर रहे हैं उसके साथ शहद का भी जोड़ देना चाहिए तो कर पाएंगे आप लोग मैं हमारे गिर्राज जी को कहता हूं कि जरूर जितनी बाते मैंने बताई हैं क्योंकि आप इतने उत्सां से करिए और बुंदेल खंड ये तो मेरी तरफ से आपको बहुत सुपकामना है धन्यवाद जी सर्क मानी प्जानवाशी जी मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद आपको मैं एक छोटा सब्वाइनों के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ मैं जुरूर दुबारा सुनूगा, क्योंकि कई लोग इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आपको बहुत सुब कामना है। क्योंकि वर्ष 2020 में स्थापना की गई। उसकी अध्यक्षा श्रीमची चंद्रमानी दास से अन्रोद करूंगा कि वे उद्यम से जुड़ी अपनी बातों से माने प्धानमंत्र जी को आवबत करा है। जो स्कूल में पड़ते हैं। मैं राष्ट्रो गार्मिन आजिरवया मेशन के नारी सकती क्लॉस्टरिक अध्यक्ष हूँ। इस मिसंद्र अंतरगत हमारे एक बेक्टरी ग्रोज सेंटर का गठन हुआ। जिसका हम मैं संटागन करती हूँ। हमारे इस ग्रोज सेंटर बेक्टरी में हमारे… हमारे चालीश महिला कूर आर्सीटी जे द्वारा पहले ट्रैनिंग जिया गया था। तो उसमें हमें जैसे बेक्टरी प्रोज बंद और रस और केक बरा सिखाय गया था। तो हमारे बिस्कुट भी बनाना सिखाया। जो हमें मंदुवे के आटा और मक्के जो और स्वयविन के आटा से हमने बनाया। तो यह जैसे लोगों को बहुत पसंद आया। तो उसमें हेल्थी भी है और टेस्टी भी है। तो हमेरे अंगनवाडी कैंटर से हमको और मिला है कि हमें शटे-शटे बच्चे के तीन से छे साल बच्चे को प्रवाइट करेंगे। तो हमें इसमें हमको पहले 88,000 विस्की का और मिला था जो हम हमें आच्छे से पूरा करा। तभी हम जुलाई में हमको 55,000 विस्की पेकेट का और मिला है। जो हमारे टॉट्टाल टॉनावर अभी तक 9,9,32,000 है। और हमारे जो सारे खर्जा काटके हमको 10,30,000 का प्रफिटी मिला है। आगे हम ये सोचलिज़शा हो और हमारे समो के मैला है। हमने एक मिनी ट्रॉक हर्दी करा। जिसले हम एक फूट ट्रॉक में कानवेट करा है। जो हमारी जो रुद्रकुल सिटी में, सिटकुल वगरा में कीफिन ब्यवस्ता के करेंगे। चंद्रमानी जी आपका आपकी जो प्रोड़क्त है। तो यह यह जो आप वहां तो बहार बड़े तिर सियात्री भी आते हैं। क्या उनके अंदर यह पॉपुलर है, लोग खरीते हैं, खाते हैं। सर्, बहुत पॉसंद करते हैं हमारे बिश्क्रिट को। और अपने गाउं भी ले जाते हैं। जी सर, अजा चंद्रमन जी आप बताइये कि पूरी आत्रा में आपको सरकार की कितनी मदद मिली। सर, महिला के पैसे हम मिला था उस में से पहले पर बैक्रीश सेंटर बना गे दिया उनने और इसके बाद वो सिय के पैसे मिला को तो उसमें ही से हमें उसको बना रहे हैं। चंद्रमणे जी इस्वयम सहायता समू से आप अपने जीवन में और आपने गाउं की बहनों की जिन्दगी में पहले की तुलना में जब ये काम नहीं चलता तो तब क्या स्थिती थी अब इतना सारा बड़ा काम किया दस दस लाग रुपे का कारोबार हो रहा है तो अब क्या जिन्दगी में स्थिती बनिये बहनों की जिन्दगी में? ग्राम सौंटन भी उपर स्वार्कार ने हमको पैसे दिया, सर आपके मारें से हमको मिला है, तो उसमें हमें कोई छोटे मोटे बिजनेशी करने लगे, जैसे हम जो गरी महिलाये उनको कोई दुकान करके दिया, कोई चिलाई मैसिन लिया, कोई मतलगाय भैस भी लेकर पलन करें तो आज हम जब वेकर सेंटर में काम करते हैं, हमें इसमें 35 महिलाय काम करते हैं, तो उनको महीने में 77,000 गर बैतनाम देते हैं, तो वो बहुत खूस हैं, और आत्रमी निर्वर मतलग हो रहे हैं। चंद्रमनी जी, आज जब देश आजहादी का अमरित महोत्सों बना रहा है, आजहादी के 75 वे वर्ष में प्रवेश करने वाला है, तो आप देश की अन्य महिलाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा बन करके आज काम कर रही हैं, आपके माध्यम से देश स्वयम सहायता सम की ताकत की भी आज अनुभव कर रहा है, सरकार की कोशिस है कि हम हर गाउं में ऐसे छोटे-छोटे-छोटे संगठन खड़े करें, उन संगठनों को ट्रेनिंग, संसाधन और पैसों की कमी ना होने दी जाए, मार्केट की व्यवस्ता हो जाए, और ये तभी संभव है जब इसमें आप जैसी जागरुप महलाएं सामने आती हैं, जब किसी संकल्प में जनता की शक्ती मिल जाती है, तो उसे संपूर्ण होने में देर नहीं लगती है, आप ऐसे ही प्रग्यति कीजिए और अपने साथ गाउं, प्रदेश, देश की महलाओं की प्रग्यति में भी आपको बहुत सुपकामना है, बहुत बहुत धन्यवाद। जैंती जिवनक्ताम इन्द प्लास्टिक रेसाइक्लिंग यूनिटा वंद आउंक स्टार्ट पनना इधला वंद ना मैनेजरा वर्क पन्ट रहे। माननिय प्रधार मंत्री जी को मेरा सावर प्रणाम। मैं जैंती दिंदिगल, तमिलनाडु दिंदिगल पंचमबटी से हूं। में सन 2006 में इन्द सावर नामक समू से जुड़ी। इस समू से में और मेरे जैसे अन्य सदस्य बैंक से छे बार लोन लेके पासुपालन, मुर्गी पालन जैसे अन्य आजी को आय करके हमारा आर्थिक अभस्ता और आय को बढ़ाये हैं। सन 2010 में हम्में प्लास्टिक पुनरूप्योग इका-इका स्थापन किया, इस इका-इका में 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 मेनेजर हूं। कि्में प्लास्टिक कलीविद्य गड़ंवतलन, मुल्टिक நे में मशता की सफ्क्रिण इंद प्लास्टिक कलिविगल अरंद इधा तरंपिरुच्चु इधा वर मधिपकूट्टम पोर्ला आरच्चु नांगा थार रोट्ट बयन पाट्टे इरुकाँ नांगा कुड़त्त विट्ट्व रूरां वातावरन समस्या के लिए हानिका रख है हमारे गाम और आसपास के जल इकाई काव भी प्रदुशित करने लगा हमें आजिविका मिशन ने सुझावड़ी की हम इस प्लास्टिक की कच्रे से कुछ मूल्य वर्धन कर सके उनके सुझाव के अनुसा हमने पांच लाख रुपिय से इस इूनिट को स्टार्ट किया है हमें प्लास्टिक कटाई का मिशन आजिविका मिशन के अनुदान थी हमारे पास मेल्टिंग मिशन और ग्रेडिंग मिशन एसाब हमारे पास है हमकोल disgrace 30 सदस इस इस उनिट में काम कर रहे हैं पिछले 12 महिनों हम लोग ने 32 टन की प्लास्टिक की कटाई की और इसे हमें दसलाग आसी हजार की कारोबारी हुई अब तक हम जितने भी प्लास्टिक कटाई की हैं वो सब डियादी को बेजे हैं जो सडक निर्मान के लिए उप्योग किया जाता है प्लास्टिक कलिवगल वंदे किलो नांगा अंजी रूबान एड़ुकुरां अधा तरंबिरिच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् वाइपाई अलित ब्रदमर अवरगळकों यंगलोडे तामिणा अधारसर को मनामारन नंटरीने तर्वीच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् की कारोबारी हुई हमारी इस प्लास्टिक से 200 किलोमेटर की रोड बनी है इसके द्वारा हमारे सदस्यों को प्रती दिन 700 की हिसाब में महिने में 8000 मिल रही है हमें इस अफसर प्रदान करने के लिए आपको और हमारी तामिलनादू यंपट्विश्पश्श सर्कार को पहुत भृट नजय वाट जयन्ती जी सवसे पहले तो मेरी तरफ से आपको और आपकी सभी सखीयों को सभी आपकी साथी बेहनों को मेरी तरफ से बहुत-बहुत बदाई हाँ आप तमील में बोलिए आप तमील में उनको समझाइए बाइक पर ही बोलिए तमील में ताकि बागी सब बहने भी सुने प्रधानमंत्री सार होंगे लार को बंदे नंटी सोल रहांगे आप हिंदी में बताई है क्या बताया है यह आपका फिर से थानियबाद कर रही है अच्छा तेके तो आपने इतना बड़ा महत्वपुन काम किया है कि पुरे देश के अंदर इस पकार के सखी मंदल के लोग कर सकते हैं आपने सब पुड़े कच्रे से प्लास्टिक एकट्टा किया प्रोसेस किया 200 किलोमेटर तके रोड बनाए और 30 लाग रूपिय का कारोबार किया यह अपने आप में बहुत बड़ा काम किया है परियावरान और प्रगेति को एक साथ लेकर कैसे चला जा सकता है इसका आपने बड़ा उधान प्रस्थूत्तिया है प्लास्टिंग प्रोसेसिंग यूनीट का विचार यह आपके मन में कैसे आया याने थोड़ा यह टेकनिकल काम है इंडस्ट्री जैसा है तो यह कैसे आया आपके मन में सार हमें ये सुझाव आजीर का मिसिन ने दिय थे उसकी सुझाव सेही हम लोग ने उनके ट्रेंडिंग से ही हम लोग ने या यूनिट बनाया आप तो भारत सरकान ने भी नियम बनाया है कि रासते में बनाने में प्लास्टिक का उप्योक करना ऊसके कारण बहुत बड़ा मार्केट भी है, तो सभी बहन अगर इस काम को करेगी, तो बहुत फायदा होने वाला है, स्वयम सहायता समों से, इतनी सारी बहने आपके यहां काम कर रही है, क्या कभी उनके साथ बाक्चित होती है, उनके जीवन में क्या बढ़लावाया, उनके जीवन में क्या संतो प्लास्टीक इजिल सेंदा नाल, अवंगो वाल्वाधार हैं इप्टि इरुक्वा, उनके वाल्वाधार हैं यूइरुक्वा, यंगलको पेंगलाई, एंगलको कैयल वर्माना अरुकद नाल, यंगलोड कुछंदेगलोड़ पडिप्पुसेलवो, प्षुल्वो हम पहले तो हमारे कुछ खांटांदा कुछ नहीं था अब तो हम महीने में आठ अजार कामाते हैं इससे हमारा घरेलिक खर्चा सब होता है होरा हमारा बच्चे लोग का फीस में भर सकते हैं ने तांज शेफ में पर निफ्र थे अब तो कर रहे हैं और मुझे बताया गया है कि आपके प्रोसेस किये प्लास्टिक से करीब जैसे आप बता रही थी कि 200 किलोमेटर की सडक बनी है ये छोटी बात नहीं है अगर ऐसे ही हर गाउ ठान ले तो हम प्लास्टिक से होने वारे प्रदूशन को बहुत कम कर्ष पाएंगे मेरी तरफ से जैनती जी आपको आपकी सभी साथी बेहनों को मेरी तरफ से बहुत-बहुत शुपकाम नाएं धन्यवाद मुनक्त कम दीन द्यालू पाद्याय ग्रामीन कौसल कारिक्रम के तहट 11 लाक युवाओं को प्रसिक्षन और 7 लाक को रोजगार दिलाया गया है मैं मनीपूर की सुस्री जोईसी देवी जो बर्तमान में मेरांता अस्पताल गुरुगाओं में स्टीवर्ट के रूप में काम कर रही है से अनुरोत करूंगा कि मनीपूर के चूराचानपूर से अब तक की यात्रा है भविस्ट की योजणावों पर प्रकास डाले को जोईसी नमस्ते मेरा नाम धौजम जोश्ती देवी है मैं मनिपूर के चुरचानपूर जिले दीफाइलिन गाउ की रहने बाली हूँ मेरा पीता एक कॉंस्ट्रक्शन वारकर है और मेरा मा एक वहनी है मैंने अपने स्पूल शिक्षा जवाहर नवदिया लिया चुरचानपूर जिले मनिपूर में पूरे की और तता इंस्टिट आफ सोशल साइंस गवाहती में अपना ग्रजेशन प्राप्ट किया इसके पाद मैंने कई नोक्री अच्छी नोक्री के तलास की लेकिन मुझे नहीं मिला फिर मैंने DDU GKY के ताहट विजान होस्पिटालिटी गुरू ग्राउंड में फूट और बेबरेस सर्विस का प्राशिक्षन किया और मैं अभी एक मुझे नेशनल कमपनी कमपास ग्रूप इंडिया के मजियम से मेदन्ता होस्पिटाल गुरूग्राम में स्टिवार्ट के रूप में काम कर जाए हुँज है जोईसी मनीपूर तो आजकल खेल कुट की दुनिया में भारत का मुकुट मनी बन गया है आप भी कुछ खेलती है क्या कि किसी स्पोर्ट में भाग लेती है क्या तर जब मैं छोटी थी तब मैं जुदों खेलती थी पर आप भी तो नहीं से अजय जोईसी क्या आपको लगता है कि आपको जो ट्रेनिंग मिली उसने क्योंकि कहां मनीपूर और कहें कहां गुरू ग्राम और कहां से कहां आपकी दुनिया बदल गई तो आपको क्या लगता है आपके जीवन की आत्रा को आप कैसे देखती है सर मुझे यहां ट्रेनिंग करने के बाद बहुत सारे एक्सपोजर मिला है पालिस्टार होतल में जैसे हाय अपलाइस हिल्टन होतल में एक्सपोजर भी मिला है आण ट्रेनिंगा है और ट्रेनिंग के बाद मुझे बहुत सारे अफ्सपोजर भी मिला है दुबाई के बाद मुझे आफ्ट-ाफर मिला है आप नौर्थ इस्ट और देश भर की ग्रामिन इलाकों में रहने वाली जो हमारी बेटियां है उनको क्या संदेश दे सकती हो क्या कहना चाहेगी तरव में ये कहना चाहिए हो कि आप अच्छा कार हासा कार हमारी मेरे जैसे मदद मन जरूरत मन लोग ग्रामिन लोगों के लिए बहुत सारे अच्छे कार्याकम चला रही है हमें उसके लाइफ लाफ उठाना चाहिए और मेरे तेसे जिन्दगी बदरने के लिए डी यू जी के वाई के साहत प्रसिक्षन प्राप्ट करने के लिए अपना नमानकन कराना चाहिए तर जो ऐसी आपने बहुत अच्छी बात की आप अपनी महनत से मनिपूर के छोटे से गाउं से दूबय तक का सफर पूरा करने जा रही है मेरी बहुत बहुत उपकामना है आपने साबित किया है कि अगर इच्छा शक्ती हो तो कुछ भी हासिर किया जा सकता है मेरी तरब से आपको बहुत-बहुत उपकामना है दन्यवाद स्वयम सहाइता समूहों को विविद आजी विकाओं की स्थापना और समवर्द ने तु भाति-भाति का सही योग किया जाता है खाद प्रिसंसकरम उद्योगों के औप्चारी करन की योजना के अंतरगत आज बचेतर सो बहनों को बीज पूंजी के रूप में पच्चिस को रुपे दे जाने का प्रस्ताव है इसके साथ-साथ ही छोटे किसानों के लिए क्रिशी छेतर में मुझे समवर्दन के आउसर सुलग करने है तु मानेवर दस जार एफपियो गठन की योजना भवधिये ने गतवर्श शुरू की इसेजी महिलाओं ने 75 एफपियो संगठन गठित किये हैं उनकी सहायता के लिए बतौर प्रिथम की 4.13 लाक रुपे की राशी दिये जाने का प्रस्ताव है आजीवका कारिकरम के अंतर मंत्राले स्वहम सहायता समुहों को अपनी गतिवीजियों को प्रारम्भ करने के लिए पूंजी उपलप्त कराता है तीस राज्यों संग साथ चेत्रों की 4,07,000 इसे जी संगों को 1625 कौर रुपे की राशी आज पूंजी सहायता के लूप में दिये जाने का प्रस्ताव है मैं मानियवका धारमंत्री जी से अम्रोद करता हूँ कि वे बटन दबा कर उप राश्यों की बिमुक्त करें मैं मानियवका धारमंत्री जी से अम्रोद करता हूँ कि वे ग्रामीन विकास की गुभारत के विकास की अपनी संकलपना और उसमें ऐसे जी बेहनों की भाविदारी के संबन में अपने आशिव बचन दे नवस्कार आज जब देश अपने आजाजी का अमरी त्महोसों मना रहा है तो यह आयोजन बहुत एहम है आने वाले वर्षों में आत्मनिर्भर भारत को हमारी आत्मनिर्भर नारी शक्ती एक नई उर्जा देने वाली है आप सबसे बात करकर के आज मुझे भी प्रेणा मिली है आज के इस कारके में उपस दित केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गान राजस्तान के आदर्णिय मुख मंत्री जी राज सरकारों के मंत्री गान साउसद विधायक साथी जिला परिशत के चैर्मेन और सदसे गान देश की करीब करीब तिन लाख लोकेशन से जुड़ी सेल्फ हेल्प ग्रुप की करोड़ों बहने और बेटियां अन्य सभी महनुभाव भाई और बहनों अभी जब मैं स्वयम सहायता समुवों से जुड़ी बहनों से बात्चित कर रहा था तो उनका आत्मविश्वास मैं अनुभव करता था आपने भी देखा होगा उनके अंदर आगे बढ़ने की ललक कैसी है कुछ करने का जजबा कैसा है ये वाकई हम सब के लिए प्रेरक है इससे हमें देश भर में चल रहे नारी शक्ति के सशक्त आंदोलन के दर्शन होते हैं साथियों कोरोना काल में जिस प्रकार से हमारी बहनों ने स्वयम सहायता समुओं के माध्यम से देश वासियों की सेवा की वो अभुद पुर्वा है मास्ट और सेनेटाइजर बनाना हो जरुवत मंदों तक खाना पहुचाना हो जागरुकता का काम हो हर प्रकार से आपके सखी समुओं का योगदान अतुलनिय रहा है अपने परिवार को बहतर जीवन देने के साथ साथ देश के विकास को आगे बढ़ाने वाली हमारी करोडों बहनों का मैं अभिनन्दन करता हूं साथियों महिलाओं में उद्यम सिल्टा का दाहरा बढ़ाने के लिए आत्म निर्भर भारत के संकफ में अधिक भागिदारी के लिए आज बड़ी आर्थिक मदद जारी की गई है फूट प्रोसेसिंग से जुड़े उद्यम हो महिला किसान उत्पादक संग हो या फिर दूसरे सेल्फ एल्फ ग्रूप बहनों के ऐसे लाखों समुहों के लिए सोला सो करोड रुपे से अधिक रासी बेजी गई है रक्षा मंदन से पहले जारी इस रासी से करोडों बहनों के जीवन में खुश्या आए आपका काम का फले फुले इसके लिए आपको मेरी बहुत बहुत शुपकामना है साथियों स्वयम सहायता समुह और दिन दयाल अंतोदय योजना आज ग्रामिन भारत में एक नई क्रांती ला रही है और इस क्रांती के मशाल महिला सेल्प हेल्प समुहों से संभव हुआ है और उन्हाने संभाल करके रखी है बिते छे साथ वर्षों में महिला स्वयम सहायता समुहोंने के यांदोलन और तेज हुआ है आज देज भर में लगबक सत्तर लाक्स सेल्फ हेल्प ग्रूप है जिन से लगबक आठ करोड बहने जुड़ी है पिछले छे साथ सालों के दोरान स्वयम सहायता समुहों में तीन गुना से अधिक बड़ोती हुई है तीन गुना अधिक बेहनों की भागिदारी सुनिश्चित हुई है ये इसलिए एहम है क्योंकि अनेक वर्षों तक बेहनों की आर्थिक ससक्तिकन की उतनी कोशिशी नहीं की गई थी जितनी होनी चाहिए थी जब हमारी सरकार आई तो हमने देखा कि देश के करोरो बेहने ऐसी थी जिनके पास बेंक खाता तक नहीं था वो बेंकिंग सिस्टिम से कोशो दूर थी इसलिए हमने सबसे पहले जंदन खाते खोलने का बहुत बड़ा अभियान चुड़ू किया आज देश में 42 करोर से अधिक जंदन खाते हैं इन में से करीब 55 प्रतिशन खाते हमारी माताव बहनों के हैं इन खातों में हजारों करोर रुपिय जबा है अब रसोई के डिब्वे में नहीं वरना में मालूम है नहीं गाउं में कहा करते हैं रसोई के अंदर से डिब्वे होते नहीं कुछ बच्चे कुछे पैसे उसमें रख देते हैं अब पैसे रसोई के डिब्वे में नहीं पैसे बैंक के खाते में जमा हो रहे हैं बहनों और भाईयों हमने बैंक खाते भी खोले और बैंकों से रन लेना भी आसान कर दिया। एक तरफ मुद्रा योजना के तहट लाखों महिला उद्यमियों को बिना गारंटी का आसान रन उपलब्द कराया। वहीं दूसरी तरफ सेल्फ हेल्फ गुरूप्स को बिना गारंटी रन में भी काफी बढ़ोत्री की। राष्ट्रिय आजी भी का मिशन के तहट जितनी मदद सरकार ने बहनों के लिए भेजी हैं वो पहले की सरकारों के मुकाबले कई गुना जादा है। इतना ही नहीं लगबग पौने चार लाग करोड रुपिये का बिना गरंटी का रन भी सेल्फ हेल्फ गुरूप को अप्लब्द कराया गया है। साथ यों हमारी बहने कितनी इमानदार और कितनी कुसल उद्यमी होती हैं इसकी चर्चा करना भी बहुत जरूरी है। साथ सालों में स्वयम सहायता समूह ने बैंकों की रन वापसी को लेकर भी बहुत अच्छा काम किया है। एक दोर था जब बैंक लोन का करीब अभी गिर्दाजी बता रहे थे नव प्रतिशत तक मुश्किल में फस जाता था। यानि इस राश्ची की वापसी नहीं हो पाते थी। अब ये घटकर दो धाई प्रतिशत रह गया है। आपकी इस उद्यम सिल्ता, आपकी इमामदारी का आज देश अभिवादन कर रहा है। इसलिए अब एक और एहम फैसला लिया गया है। इस सेल्फ हेल्फ गुर्प को पहले जहां दसलाख रुपिय तक का बिना गयनेटी का रण मिलता था, अब ये सीमा दो गुनी यानि बीस लाग की की गई है। पहले जब आप बैंक से लोन ले जाते थे, तो बैंक आपसे अपने बचत खाते को लोन से जोडने को कहते थे, और कुछ पैसे भी जमा करने को कहते थे, अब इस सर्थ को भी हटा दिया गया है। ऐसे अनेक प्रयासों से अब आत्म निर्भरता के अभ्यान में अधिक उत्सा के साथ आगे बढ़ पाएगी। साथियों, आजादी के 75 वर्स का ये समय, नए लक्ष तै करना और नई उर्जा के साथ आगे बढ़ने का है। बहनों की समूशक्ति को भी अम नई ताकत के साथ आगे बढ़ाना है। सरकार, लगातार वो माहूल, वो स्थीतिया बना रही हैं, जहां से आप सभी बहने हमारे गावों को सम्रद्धी और संपन्दता से जोड सकती हैं। क्रशी और क्रशी आधारित उद्योग हमेशा से ऐसा खेत्र हैं जहां महिला, सेल्फ, हेल्फ, गुरूप के लिए अनंत संभावना हैं। गाव में भंडारण और कोल चैन की सुविदा सुरू करनी हो, खेती की मशीने लगानी हो, दूद, फल, सब्जी को बरबाद होने से रोकने के लिए कोई प्लांट लगाना हो। ऐसे अनेक काम के लिए विशेस फंड बनाया गया है। इस फंड से मदद लेकर सेल्फ, हेल्फ, गुरूप भी ये सुविदाएं तयार कर सकते हैं। इतना ही नहीं, जो सुविदाएं आप बनायेगी, उची दरे तय करके सभी मेंबर इसका लाप उठा सकती हैं। और दूसरों को भी किराय पर दे सकती हैं। उद्यमी बहनों, हमारी सरकार, महिला किसानों की विशेश ट्रेनिंग और जागरुकता को भी दिरद्दर बढ़ावा दे रही हैं। इससे अभी तक लगभग सवा करोड किसान और पशुपालक बहने लाभानवित हो चुकी हैं। जो नए क्रशी सुधार है, उनसे देश की क्रशी हमारे किसानों को तो लाभ होगा ही, इसमें सेल्फ हेल्फ ग्रुप के लिए भी असिम संभावना बन रही हैं। अब आप सीधे किसानों से खेत पर ही साजेदारी कर अनाज और दाल जैसी उपज की सीधी होम डिलेवरी कर सकती है। इधर कोरोना काल में हमने ऐसा कई जगह होते हुए देखा भी है। अब आपके पास भंडारण की सुविदा जुटाने का प्रावदान है। आप कितना भंडार कर सकती हैं ये बंदेश भी नहीं है। आप चाहे खेट से सिधे उपर बेचे या फ्यूट प्रोसेसिंग यूनिट लगा कर बढ़िया प्रेकेजिंग करके बेचे हर विकप आपके पास है। ऑनलाइन भी आजकल एक बड़ा माध्यम बन रहा है जिसका उप्योग आपको जादा से जादा करना चाहिए। आप ऑनलाइन कंपनियों के साथ तालमेर कर बढ़िया प्रेकेजिंग में आसानी से शहरों तक अपने उत्पात बेच सकती है। इतना ही नहीं। बारत सरकार में भी GEM Portal है GEM आप उस Portal पे जाकर के सरकार को जो चीजे खरिद दी हैं। अगर आपके पास वो चीजे हैं तो आप सीधा सरकार को भी बेच सकते हैं। भारत में बने खिलेनों को भी सरकार बहुत पूत्साइट कर रही हैं। इसके लिए हर संभव मदद भी दे रही है। विशेज रुप से हमारे आदिवासिक छेत्रों की बहने तो पारंपारिक रुप से इससे जुड़ी है। इसमें भी सेल फेल गुरुप के लिए बहुत संभावन आये हैं। इसी प्रकार आदेश के सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का अभी अभ्यान चल रहा है। और अभी हमने तमिल नाडू के हमारी बहनों से सुना। बहन जेनती जिस प्रकार से सर्ट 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 आकड़ी बता रही थी। हर किसी को प्रेणा देने वाली से इसमें सेल्फ हेल्फ गुट की दोहरी भूमी का है। आपको सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर जाग रुकता भी बढ़ानी हैं और इसके विकल्प के लिए भी काम करना है। प्लास्टिक के थेले की जगह जूट या दूसरे आकरसक बैग आप जादा से जादा बना सकती हैं। आप अपना सामान सीधे सरकार को बेच सकें। इसके लिए भी एक बवस्ता दो तिन वर्सों से चल रही है। जैसा मैंने पहले कहा उसको G.E.M. गवर्मेंटी मार्केट प्लेस कहते हैं। इसका भी सेल्फ फिल्प गुर्प को पूरा लाप उठाना चाहिए। साथ क्यों आज बदलते हुए भारत में देश की बेहन बेटियों के पास भी आगे बढ़ने के अवसर बढ़ रहे हैं। घर, सावचालय, बिजली, पानी, गैस जैसी सुविदाओं से सभी बेहनों को जोड़ा जा रहा है। बेहनों बेटियों की सिक्षा, स्वास, पोशन, टिका करां और दूसरी जरुरतों पर भी सरकार पूरी संवेदन सिल्टा से काम कर रही है। इससे ना सिर्फ महिलों की गरिमा बढ़ी हैं, बलकि बेटियों बेहनों का आत्मविश्वाद भी बढ़ रहा है। ये आत्मविश्वाद हम खेल के मैदान से लेकर साइंस, टेकनोलोजी और युद्ध के मैदान तक देख रहे हैं। ये आत्म निर्वर भारत के लिए सुखत संकेत है। इस आत्मविश्वाद रास्त निर्मार के इन प्रयासों को अब आपको अमरित महोद से भी जोड़ना है। आजादि के 75 वर्स होने के उपलक्ष में चल रहा, आजादि का अमरित महोद सब पंदरा अगस 2023 तक चलेगा। आठ करोर से अधिक बेहनों बेटियों की सामू इक्षक्ति अमरित महोद सब को नई उचाई पर ले जाएगी। आप सभी विचार करें कि आपकी आर्थिक प्रवुक्ति तो चल रही है। इतनी बेहनों का समू है। क्या कोई ने कोई सामाजिक काम आप आहत में ले सकती है क्या। जितमें रुपिय पैसों का कारोबार नहीं है। सेवा भाव है। क्योंकि समाज जीवन में इसका बहुत बड़ा प्रभाव होता है। जैसे आप अपने खेत्र की अन्य महिलाओं को कूपोशन के कारान क्या बहनों को तकलिप आती है। 12, 15, 16 साल की बेटियां अगर उनको कूपोशन है तो क्या तकलिप होती है। पोशन के लिए कैसे जागरुक किया जा सके। किया आप अपने इस टीम के द्वारा ये अभयान चला सकते हैं, अभी देश कोरोना वैक्षिन के टीकांग के अभयान चला रहा है। सभी को मुक्त वैक्षिन लगवाई जा रही हैं। अपनी बारी आने पर आप भी वैक्सिन लगवाएं और अपने गाउं के अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रेजित करें। आप अपने गाउं में ताय कर सकते हैं भी आज़ादी के 75 साल है। हम कम से कम एक साल में 75 घंटे मैं जादा नहीं कह रहा हूं। अपने गाउं के कुए तालाब, इनकी मरमत, इनके उद्धार का अभियान भी चला सकते हैं ताकि सिरफ पैसे और इसके लिए समू ऐसा नहीं, समाच के लिए भी समू ऐसा भी हो सकता है कि आप सभी अपने सेल्फ हेल्फ ग्रूप में महिने दो महिने में किसी डॉक्टर को ब बुलाएं, डॉक्टर को बुला करके उनको कहें, महिलाओं को किस प्रकार की बिमारिया होती है, चौपाल लगाएं, महिलाओं के स्वास के लिए वो डॉक्टर आकर के गंटे-डेड़-गंटे का भाशन दें, तो आपके सब बहनों को ये भी लाब होगा, उनके अंदर ज आप जिस काम को करते हैं, बैसा कहीं बड़ा काम चलता है, तो उसको देखने के लिए जाना चाहिए, पूरी बस किराय करपर लेकर के जाना चाहिए, देखना चाहिए, शिखना चाहिए, इससे बहुत लाब होता है, आप किसे बड़े डेरी प्लांट को देखने जा सकती है कोई बहुत बड़े Gover Gas के प्लांट को देखने के लिए जा सक्ती है कोई Solar Plant को देखने के लिए जा सक्ती है जैसे अविय enclosed plastic क्या आमने सुना आप वहां जाकर के जैन्नी को मिलकर के plastic का काम कैसे कर रेंद सकते हैं आपने अभी उत्राखंड में बेकरी का देखा बिष्ट्य के रिकर कर देखा आपकी बैने वहां जा करके देख सकती है याने यह एक दुसरे का जाना चिखना और उसमें ज्यादा खर्च नहीं होगा उसके करण आपकी हिम्मत बड़ेगी इससे आपको जो सीखने को मिलेगा वो भी देश के लिए बहुत महत्रोपन होगा मेरे कहने का मतलब यह है कि जो काम आप अभी कर रहे हैं उसके साथ ही कुछ ऐसे कारियों के लिए भी समय निकालिए जो समाज को लगे कि हाँ आप उनके लिए कुछ कर रहे हैं किसी का भदा करने के लिए कर रहे हैं क के ऐसे प्रयासों से ही अम्रित महुत्सव की सभलता का अम्रित सब तरफ फैलेगा देश को इसका लाब मिलेगा और आप सोचिए भारत की आठ करोड महिलाओं की सामुईक शक्ति कितने बड़े प्रणा मिला सकती है देश को कितना आगे ले जाग सकती है मैं तो इन आठ में कोई ऐसी बहन या माता है जिसको लिखना पढ़ना नहीं आता है आप उसको पढ़ाईए लिखाईए बहुत ज़्यादा करने जिए तफ़ड़ा बहुत देखिए कितना बड़ा सेवा हो जाएए उन बहनों के द्वारा औरों को सिखाईए मैं तो जो आप से सुन रहा ऐसा लग रहा था आप से मुझे बहुत कुछ सिखना चाहिए हम सब को सिखना चाहिए कितने आत्म विश्वाद के साथ कितनी कठीर परिज्दितियों में आप आगे बढ़ रहे हैं जीवन में व्यक्तिकर जीवन में कितने कष्ट आये फिर भी आपने हार नहीं मानी और कि एक एक बात हर देश की माता तरव बेहनों कोई नहीं मेरे जैसे लोगों को भी प्रेयना देने वाली हैं आप सभी बेहनों के मंगल स्वात की कामना करते हुए आने वाले रक्षा बंधन परवह पर आपके आसिरवाद बने रहें आपके आसिरवाद हमें नया नया till नया आपके आशिरवाद की कामना करता हुआ, रक्षा बंदन की अग्रिम शुब कामना है देते हुए, मेरी वानी को विराम देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद.